स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों आज हम बात करेंगे axis बैंक की एक शानदार scheme के बारे में, जिसमें आप सिर्फ एक बार पाँच लाख रुपए निवेश करके अपने लिए नौ हज़ार रुपये महीना की फिक्स्ड आमदनी शुरू कर सकते हैं और उसके बाद भी जो पाँच लाख रुपए आप निवेश करेंगे वो बढ़कर एक करोड़ सत्तर लाख रुपए हो जाएंगे। तो दोस्तों आज हम axis की इस शानदार scheme के बारे में पूरी डिटेल्स में बात करेंगे और साथ के साथ हम इसे कैलकुलेट भी करेंगे कि कैसे यहाँ पर आप एक बार पाँच लाख रुपए निवेश करके अपने लिए ज़िंदगी भर नौ हज़ार रुपये महीना की फिक्स्ड आमदनी शुरू कर सकते हैं और कैसे यहाँ पर आप अपने पैसे को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों ये scheme उन लोगों के लिए काफ़ी बढ़िया रहेगी जिनके पास एक साथ कहीं से फंड आया है और वो लोग किसी ऐसी scheme में निवेश करना चाहते हैं जहां पर उन्हें हर महीने एक फिक्स्ड आमदनी होती रहे और अपने पैसे को भी वो बढ़ाना चाहते हैं, तो वो लोग इस scheme के अंदर निवेश करके अपने लिए हर महीने फिक्स्ड आमदनी के साथ साथ अपने पैसे को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में इस scheme के बारे में पूरी डिटेल्स में बात करेंगे और साथ के साथ हम इसे कैलकुलेट भी करेंगे कि कैसे यहाँ पर आपको ये पैसे मिलने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं इस scheme के बारे में, उसके बाद हम इसे कैलकुलेट करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel invest Adda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों axis की जिस scheme के बारे में हम बात कर रहे हैं, अगर हम उसके छः महीने के रिटर्न की बात करें तो twenty point three seven percent का रिटर्न है। एक साल की बात करें तो scheme ने forty eight point three nine percent का रिटर्न दिया है। तीन साल की बात करें तो twenty nine point five two percent का रिटर्न है। और दोस्तों ये scheme काफ़ी बढ़िया है, जब से शुरू हुई है तब से लेकर अब तक लगातार इस scheme ने 28.65% का रिटर्न दिया है। दोस्तों ये एक mutual funds की scheme है जिसका नाम है axis ग्रोथ mutual funds. दोस्तों mutual funds के अंदर निवेश करना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होता है क्योंकि mutual funds का जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश किया जाता है। और दोस्तों बहुत सारे स्टॉक ऐसे हैं जिन्होंने अपने पिछले 10 साल के रिकॉर्ड में हम देखें तो शानदार रिटर्न दिया है, करीब 5 से लेकर छः गुना तक वो स्टॉक बढ़ चुके हैं। यही वजह है कि अगर आप आज किसी mutual fund scheme में निवेश करते हैं तो आने वाले टाइम में भी आपको एक ज़बरदस्त प्रॉफिट हो सकता है। अब दोस्तों बात आती है कि किसी भी mutual fund scheme के अंदर निवेश करने के लिए हमारे पास विकल्प क्या होते हैं। तो दोस्तों आज हम जिस विकल्प की बात करेंगे वो है swp plan, यानी कि सिस्टमेटिक विड्रॉ plan. दोस्तों mutual funds के अंदर swp plan बिल्कुल monthly income scheme की तरह काम करता है। जैसे कि आप post office की एम I S scheme में एक बार निवेश करते हैं और आपको हर महीने एक फिक्स्ड आमदनी होती रहती है, यानी कि जो पैसा आप जमा करते हैं उस पर post office में जो फिक्स्ड ब्याज दर होती है एम I S scheme पे, उसके हिसाब से आपको हर महीने आमदनी होती रहती है और मैच्योरिटी के बाद आपका जो पैसा है वो आपको वापस मिल जाता है। बिल्कुल उसी तरह का ये plan होता है S W P plan mutual funds के अंदर। इसके अंदर भी आप एक बार निवेश करके अपनी मर्जी के हिसाब से एक फिक्स्ड पे आउट चूज कर सकते हैं और अपने पैसे को भी यहाँ पर बढ़ा सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर इस scheme की रेटिंग की तो ये फाइव है और इस scheme का फंड साइज पाँच हज़ार छः करोड़ रुपए का है, यानी इतने पैसे लोगों ने इस scheme के अंदर निवेश किए हुए हैं। इसका एन ए वी यानी net asset value twenty one rupees ninety eight पैसे का है, यानी कि इक्कीस रुपये अट्ठानवे पैसे का। दोस्तों एन ए वी किसी भी mutual funds का एक यूनिट प्राइस होता है, जो पैसे आप इसके अंदर जमा करते हैं और जो करंट एन ए वी का प्राइस होता है उसके हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाती हैं। दोस्तों अगर बात की जाए कि आपका पैसा किन स्टॉकों के अंदर निवेश किया गया है तो यहाँ पर Tata Elxsi, P I industry, Bajaj finance, Astral limited, Torrent power, Sundaram finance, Coforge limited, T T K, जो दोस्तों बेहतरीन क्वालिटी की कंपनीज हैं उनके अंदर यहाँ पर आपका पैसा निवेश किया गया है। दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर एक्सपेंस रेशियो की तो ये भी यहाँ पर कम है 0.50% का। दोस्तों एक्सपेंस रेशियो किसी भी mutual funds का एक खर्चा होता है, जो पैसे आप इसके अंदर जमा करते हैं और जो एक्सपेंस रेशियो होता है ये काटने के बाद जो करंट एनएवी का प्राइस होता है उसके हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाती हैं। दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर फंड मैनेजमेंट टीम की तो इस फंड को जिग्नेश गोपानी 2018 से और हितेश दास 2018 से मैनेज कर रहे हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर axis म्यूचुअल फंड हाउस की तो इंडिया में सेवन नंबर पर रैंक है। कंपनी स्टार्ट हुई थी 4 सितंबर 2009 में और कंपनी के पास जो ए यू एम है यानी एसेट अंडर मैनेजमेंट वो करीब एक लाख चौरानवे हज़ार चार सौ चौंतीस करोड़ रुपए का है, यानी इतने पैसे लोगों ने अलग-अलग स्कीमों के अंदर axis म्यूचुअल फंड हाउस के साथ निवेश किए हुए हैं। दोस्तों ये तो बात हुई scheme की। इस scheme का जो ऑल टाइम का रिटर्न है वो है 28.65% का। लेकिन ये scheme अगर आने वाले टाइम में आपको सिर्फ 25% का भी रिटर्न देती है और आप इसके अंदर एक बार 5 लाख रुपए निवेश करते हैं तो कैसे यहाँ पर 9,000 रुपये महीना की फिक्स्ड आमदनी शुरू कर सकते हैं और कैसे यहाँ पर आप अपने पैसे को बढ़ा सकते हैं, चलिए अब हम इसे कैलकुलेट करते हैं। दोस्तों ये हमारे पास एक mutual funds का swp कैलकुलेटर। इस scheme के अंदर अगर आप एक बार 5 लाख रुपए निवेश करते हैं और अपने लिए हर महीने नौ हज़ार रुपये महीना की फिक्स्ड आमदनी शुरू करते हैं, यहाँ पर इस scheme का जो रिटर्न है वो हमने एक्सपेक्ट किया है आने वाले टाइम में 25% का। अभी इसका जो रिटर्न है वो है 28% का। दोस्तों mutual funds के अंदर जो रिटर्न होता है वो कभी भी एक्यूरेट नहीं होता है कि आने वाले टाइम में scheme आपको ज़्यादा भी रिटर्न दे सकती है और यहाँ से कम भी रिटर्न दे सकती है, लेकिन यहाँ पर हमने जो माना है अभी कम करके कैलकुलेट करते हैं 25% के हिसाब से। तो दोस्तों अगर आप इस पैसे को सिर्फ एक साल के लिए निवेश करते हैं 5 लाख रुपए और अपने लिए नौ हज़ार रुपये महीना की फिक्स्ड आमदनी शुरू करते हैं तो एक साल के अंदर आपको जो आमदनी होगी यानी आपके बैंक खाते में जो पैसे आएंगे वो एक लाख आठ हज़ार रुपये होंगे और जो 5 लाख रुपये आपने निवेश किए हैं वो बढ़कर पाँच लाख पाँच हज़ार एक सौ तेईस रुपये हो जाएंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप 3 साल के लिए निवेश करते हैं तो नौ हज़ार रुपये महीना के आधार पर आपको 3 साल के अंदर तीन लाख चौबीस हज़ार रुपये मिल जाएंगे और जो 5 लाख रुपये आपने निवेश किए हैं वो बढ़कर पाँच लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ बत्तीस रुपये हो जाएंगे।
दोस्तों, इस पैसे को अगर आप यहाँ पर छः साल के लिए निवेश करते हैं तो नौ हज़ार रुपये महीना के हिसाब से आपको छः लाख अड़तालीस हज़ार रुपये मिल जाएंगे छः साल के अंदर। और जो पाँच लाख रुपए आपने निवेश किए हैं वो बढ़कर पाँच लाख सत्तावन हज़ार छः सौ इक्यासी रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप यहाँ पर नौ साल के लिए निवेश करते हैं तो नौ हज़ार रुपये महीना के हिसाब से आपको नौ लाख बहत्तर हज़ार रुपये मिल जाएंगे और जो पाँच लाख रुपये आपने निवेश किए हैं वो बढ़कर छः लाख बत्तीस हज़ार एक सौ नब्बे रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप यहाँ पर बारह साल के लिए निवेश करते हैं तो नौ हज़ार रुपये महीना के हिसाब से आपको बारह लाख छियानवे हज़ार रुपये मिल जाएंगे और जो पाँच लाख रुपये आपने निवेश किए हैं वो बढ़कर सात लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप यहाँ पर पंद्रह साल के लिए निवेश करते हैं तो नौ हज़ार रुपये महीना के हिसाब से आपको सोलह लाख बीस हज़ार रुपये का पे आउट मिल जाएगा और जो पाँच लाख रुपये आपने निवेश किए हैं वो बढ़कर दस लाख इकसठ हज़ार नौ सौ चवालीस रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप अट्ठारह साल के लिए निवेश करते हैं तो नौ हज़ार रुपये महीना के हिसाब से आपको उन्नीस लाख चवालीस हज़ार रुपये का पे आउट मिल जाएगा और जो पाँच लाख रुपये आपने निवेश किए हैं वो बढ़कर सोलह लाख सत्रह हज़ार अस्सी रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप यहाँ पर इक्कीस साल के लिए निवेश करते हैं तो नौ हज़ार रुपये महीना के हिसाब से आपको बाईस लाख अड़सठ हज़ार रुपये का पे आउट मिल जाएगा और जो पाँच लाख रुपये आपने निवेश किए हैं वो बढ़कर सत्ताईस लाख एक हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप यहाँ पर चौबीस साल के लिए निवेश करते हैं तो नौ हज़ार रुपये महीना के हिसाब से पच्चीस लाख बानवे हज़ार रुपये का आपको पे आउट मिल जाएगा और जो पाँच लाख रुपए आपने निवेश किए हैं वो बढ़कर अड़तालीस लाख उन्नीस हज़ार एक रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप सत्ताईस साल के लिए निवेश करते हैं तो नौ हज़ार रुपये महीना के हिसाब से उनतीस लाख सोलह हज़ार रुपये का आपको पे आउट मिल जाएगा और जो पाँच लाख रुपये आपने निवेश किए हैं वो बढ़कर नवासी लाख पचपन हज़ार इक्यासी रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आप axis की इस scheme के अंदर इस पैसे को यानी पाँच लाख रुपए को तीस साल के लिए निवेश करते हैं और अपने लिए हर महीने नौ हज़ार रुपये महीना की फिक्स आमदनी शुरू करते हैं तो तीस साल के अंदर आपको बत्तीस लाख चालीस हज़ार रुपये का पे आउट मिल जाएगा। यानी कि इतने पैसे आपके बैंक खाते में आ जाएंगे हर महीने के आधार पर। और जो पाँच लाख रुपए आपने निवेश किए हैं वो भी बढ़कर एक करोड़ सत्तर लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ तिरसठ रुपये हो जाएंगे। तो दोस्तों, काफ़ी बेहतरीन scheme है जिसके अंदर आप आज निवेश करके आने वाले टाइम में एक बढ़िया प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो दोस्तों, I hope आपको जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है या आपको कुछ भी समझ नहीं आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।